तुम लोग जो इतना हिलाते हो ना भाई, ठीक है, दुखी आत्मा होके, भाई हिलाना बंद कर दो, दुनिया हिला दोगे। हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? यार आज का टॉपिक है कि ऐसा क्या किया जाए, मतलब ऐसा का, क्या काम किया जाए जिससे कि आपका Ex partner वापस आ जाए। अब Ex partner आपका एक्स बॉयफ्रेंड भी हो सकता है, एक्स गर्लफ्रेंड भी हो सकती है, एक्स वाइफ भी हो सकती है, एक्स हस्बैंड भी हो सकता है, ठीक है। बहुत लोग, आप लोग ने मेरे इस वीडियो के थंबनेल और टाइटल में लिखा हुआ पाया होगा कि ऐस, बस ऐसा करते ही आपका Ex partner वापस आ जाएगा, 500% guarantee. तो बहुत लोग सोचे होंगे यार 500% guarantee, तो क्लिक किए होंगे, ठीक है, ये उम्मीद के साथ कि हो सकता है सच में कुछ ऐसा टिप्स मिल जाए जिससे वापस आ जाए। तो खैर वो तो मिलेगा ही, लेकिन कुछ लोग आ, सोच रहे होंगे यार क्लिक बेट डाला है, ठीक है, 500% guarantee अटेंशन पाने के लिए ताकि व्यूज़ बढ़े, इसलिए इसने ऐसा लिखा है। भाई आप लोग ये ऐसा इसलिए सोच रहे हो क्योंकि सच में लोगों को लगता है कि एक्स वापस लाना इम्पॉसिबल है, जबकि ऐसा नहीं है, ठीक है। कोई यार तोप थोड़े ही चला गया है, ऐसा थोड़े कोई तोप चला गया है, मतलब एकदम कोई एकदम महान इंसान दूसरे ग्रह का था वो चला गया है, वापस नहीं आ सकता है। अरे इंसान ही है, सिंपल इंसान ही गया है छोड़कर आपको, ठीक है। सही दिमाग लगाओगे, सही स्ट्रेटजी अपनाओगे, ये वीडियो पूरा देखोगे, ठीक है, क्या पता वापस आ भी जाए यार। मेरे तरफ से तो सच में 500% guarantee है, ठीक है। बात है हम ही लोग गड़बड़ कर देते हैं, ठीक है। तो रिक्वेस्ट करूंगा कि ये वीडियो पूरा देखना, ठीक है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। यार देखो, मेरा ये वीडियो ख़त्म होते ही, ये वीडियो पूरा देखोगे, ख़त्म होते ही क्या करना आप लोग, एक सादा कागज़ लेना है, एक पेपर लेना, ठीक है, और एक पेन लेना। पेपर के बीचों बीच एक लाइन खींचना, ठीक है। तो दो पार्ट हो जाएगा, कॉलम ए और कॉलम बी, लिख देना कॉलम ए कॉलम बी, ठीक है, मतलब भाग ए भाग बी। अब कॉलम ए में, मतलब ये कॉलम ए है और ये कॉलम बी है, ठीक है। तो कॉलम ए में वो सारे क्वालिटीज़ लिखना अपनी, जिसको देखकर आपका पार्टनर आपके साथ रिलेशनशिप में आया था, ठीक है। वो को, कोई भी क्वालिटीज़ हो सकती है, ठीक है, वो आप लोग अच्छे से जानते होंगे। और कॉलम बी में वो क्वालिटीज़ लिखना जो पहले के कंपेयर में कम हो गई, इसलिए वो छोड़कर चला गया, या वो कुछ एक्सपेक्ट की थी आपसे वो कि वो क्वालिटीज़ आप मतलब डेवलप करोगे अपने अंदर, लेकिन वो चीज़ आप डेवलप नहीं कर पाए तो वो छोड़कर आप में आपको चली गई या चला गया, ठीक है। तो एग्जाम्पल के तौर पे मान लो कॉलम ए में आपने लिखा लुक्स, ठीक है, लुक्स, मान लो कि आप लड़की हो, ठीक है, आपका पार्टनर आपसे अट्रैक्ट हुआ, आप मतलब बॉडी भी अच्छी है आपकी, लुक्स भी काफ़ी अच्छी है, फेस कटिंग ये वो जो भी है, ठीक है।
आपका पार्टनर आपको यही आपका लुक्स देखकर आपके साथ रिलेशनशिप में आया था, लेकिन कुछ कारण के वजह से ये लॉकडाउन मान लो चला गया, जिम उम सब बंद हो गया, तो आप मोटी हो गई, या लॉकडाउन में जॉब चला गया था तो आप जो भी पैसे थे अब आप मेंटेन नहीं कर पा रही हो, सही डाइट नहीं कर पा रही हो, तो अब पिंपल्स हो गए, ये हो गए, ठीक है, फेस वॉश आप नहीं खरीद पा रही हो, ऐसा किल्लत हो गया आपको मान लो, तो वो छोड़कर चला गया। मतलब कि कॉलम बी में क्या लिखोगी कि मतलब लुक्स कम हो गया। तो कॉलम ए और कॉलम बी को एनालिसिस करना कि डिफरेंस क्या, अंतर क्या लग रहा है, तो लुक्स कम हो गया है, तो लुक्स पे काम करना, ठीक है। उसी तरह मान लो अब आप बोलोगे नहीं लुक्स कैसे मैं मैं, मैं कैसे, भाई देखो आपका पार्टनर ही घटिया था जो सिर्फ आपका लुक्स देख कर आया, तो अब पार्ट घटिया पार्टनर को वापस लाने के लिए लुक्स तो सुधारना ही होगा ना यार। पहले जिस तरह था आप कम से कम वैसा लुक्स तो ला ही सकती हो ना। मैं ये थोड़ी बोल रहा हूँ एकदम सेलिब्रिटी लुक चाहिए, ठीक है। सबसे पहले तो वो पार्टनर घटिया होता है जो सिर्फ लुक्स देख कर आता है, लेकिन आप आपको पार्टनर वैसा ही वापस चाहिए, ठीक है, Ex partner, तो जो उसको पसंद है वैसा करना होगा, ठीक है। ये बात हो गई लुक्स की, ठीक है। ऐसा नहीं है कि सिर्फ मर्द ही औरतों के लुक्स देखते हैं, नहीं, लड़कियां भी देखती है, तो ये लड़कों के लिए भी लागू होता है। अब सेकंड पॉइंट हो सकता है कि क्या कैरियर, मान लो तुम यूपीएससी एस्पिरेंट हो, ठीक है, आ, मतलब बैंक का जॉब लग सकता है, ऐसा लड़की को लग रहा था, मतलब कि तुम पढ़ाई में अच्छे थे लेकिन तुम एग्ज़ाम क्वालिफाई नहीं कर पाए, मतलब प्री निकाले होगे, मेंस नहीं निकल पाया होगा, या इंटरव्यू में छट गए हो, कुछ ऐसा हुआ होगा, और आगे पढ़ने का पैसा नहीं है या एज भी तुम्हारी ज़्यादा हो रही है, तो लड़की कॉलम ये में ए में ये लिखना कि कैरियर, मतलब लड़की तुम्हारा फ्यूचर देखकर तुम्हारे साथ आई थी कि यार ये फ्यूचर में बहुत कमाएगा, अभी इसके साथ रह लेती हूँ, लेकिन कैरियर नहीं बना पाए, तो क्या कॉलम बी में कैरियर नहीं बना पाए लिखना, ठीक है, इसलिए वो छोड़कर चली गई। तो डिफरेंस क्या हुआ कॉलम ए और कॉलम बी में, कैरियर। तीसरा तीसरा ये हो सकता है कि तुम बहुत ही अच्छे से बात करते थे, तो इसमें तुम्हारी हो सकती है गलती हो, ठीक है, तुम्हारा क्वालिटी था कि तुम बहुत अच्छे से बात करते थे, मतलब कि एकदम शर्माते थे, प्यार मतलब चिड़चिड़ापन बिल्कुल नहीं था, ठीक है, हर बात पोलाइट वे में बात करते थे, तो वो तुम्हारी बिहेवियर देखकर अट्रैक्ट हुई, या आपका बंदा आपका बिहेवियर देख के अट्रैक्ट हुआ आपसे। लेकिन फैमिली प्रॉब्लम होने की वजह से या कुछ होने से, खिचखिच खिचखिच होने से घर में चिड़चिड़ापन बढ़ता गया, इरिटेट हो गए, और गुस्से में तुम कभी अपनी बंदी या अपने बंदे को कुछ सुना दिए होगे, तो छोड़कर चली गई। तो फिर क्या कॉलम ए और कॉलम बी में क्या डिफरेंस आया कि आपका बिहेवियर पहले के कंपेयर में कम हो गया। तो भाई इसी तरह वो सारा क्वालिटीज़ लिखना कॉलम ए में, और वही क्वालिटी जो कम हो गई है कॉलम बी में लिखना, और कुछ क्वालिटी जो चाह रही थी कि तुम डेवलप करो, पहले से तुम्हारे में नहीं थी लेकिन चाह रही थी, जैसे मान लो पैसे नहीं थे तुम्हारे पास लेकिन वो सोच रही थी पैसा आप कमाओ, लेकिन तुम वो क्वालिटीज़ डेवलप ही नहीं कर पाए, पैसा नहीं कमा पाए, तो ये भी डिफरेंस लिखना, ठीक है।
जो डिफरेंस निकलेगा ना भाई एनालिसिस करने के बाद, उसी डिफरेंस पे काम करना, उसी अंतर पे काम करना, ठीक है भाई। कोई तोप नहीं चला गया है, इंसान ही है, वापस आ सकता है। क्यों नहीं वापस आ सकता है? बिल्कुल आ सकता है। अब कुछ लोग आप लोग में से ये सोच रहे होंगे, मान लो कि मैं सारी क्वालिटीज़, लुक्स भी अच्छी कर ली, लुक्स भी अच्छा कर लिया, जिम में जाके सिक्स पैक बना लिया, पैसे भी कमा लिए, ठीक है, बिहेवियर भी चिड़चिड़ापन से अब अच्छा हो गया, तो ऐसा थोड़ी आ ही जाएगी। तो भाई सच में कोई ज़रूरी नहीं है कि वापस आ जाए। अब मैं बता रहा हूँ क्यों नहीं आ सकता है, क्यों नहीं आ सकती है, उसका भी कंडीशन है। मान लो कि आप जीरो लेवल पे थे, ठीक है, जीरो से फिफ्टी मतलब खुद को डेवलप किए तो जीरो से फिफ्टी अपने आप को मतलब फिफ्टी पे ले आए, ठीक है, जीरो से फिफ्टी। अब आप देख रहे हो यार फिफ्टी पे आने के बाद भी मेरी बंदी अट्रैक्ट नहीं हुई, मेरे लाइफ में वापस नहीं आई, क्योंकि आपकी बंदी जिस बंदे के पास गई थी, गई आपको छोड़कर, वो बंदा ऑलरेडी सेवेंटी है, ठीक है। आप जीरो से फिफ्टी आए, लेकिन वो जिस बंदे के पास है ना, जिस बंदे के पास गई वो पहले से सेवेंटी है, तो आपको भाई एट्टी बनना पड़ेगा। मान लो कि आपका लुक आपने अच्छा किया लेकिन उसके जैसा लुक नहीं कर पाया आपने, ठीक है, या आपके पास सॉरी आपका आपने उसके जैसा लुक डेवलप नहीं कर पाया तो नहीं आ पाएगी, ठीक है। अब आप बोलोगे यार लुक से क्या होगा, मैं क्या अब, अब हैंडसम नहीं हूँ तो की बॉडी बना लिया लेकिन चेहरा मेरा वही है तो मैं कैसे करूँ। भाई एक चीज़ बताओ, हर चीज़ लुक्स थोड़ी है। आपका लुक्स मान लो उसके लेवल तक नहीं जा पा रहा है उस बंदे के पास जिसके पास आपकी बंदी गई है, तो आप कुछ दूसरा क्वालिटीज़ उठा लो जो वो बंदे से ज़्यादा हो। फॉर एग्जांपल उसका लुक्स ज़्यादा अच्छा है आपसे, लेकिन वो महीने का मान लो कि तीस हज़ार कमाता होगा, लेकिन आप पचास हज़ार कमा लो। या उस बंदे का मान लो कि बिहेवियर घटिया है, ठीक है, आप बिहेवियर अच्छा कर लो, ठीक है। मान लो कि आपकी आपकी बंदी को वो अच्छे से पैसे वैसे दे रहा है, आप नहीं दे पाए, लेकिन वो बंदा आपकी गर्लफ्रेंड को अच्छे से रख रहा है, ठीक है, पैसे वैसे में दिक्कत नहीं कर रहा है, लेकिन क्या पता वो वो बंदा इसको दारू पी के मारता होगा या शक करता होगा, ठीक है, या गर्लफ्रेंड ही होगी, पूरा पैसा मतलब कुछ है क्वालिटी, मतलब आपका बिहेवियर अच्छा होना चाहिए, ठीक है। आपका बिहेवियर उसको याद आए, वो भले जब दारू पी के उसको थप्पड़ मारे ना तो याद आए, मान लो वो नाम आपका मनीष है कि यार मनीष के साथ थी, भले पैसे नहीं थे उसके पास, लेकिन कम से कम इज्जत तो देता था यार, ठीक है, मतलब कि गोलगप्पा दस का गोलगप्पा ही खिलाता था, लेकिन यार कम से कम पूछता तो था कि ये भैया ये कि पापड़ी चाहिए क्या, ठीक है, मतलब छोटा छोटा चीज़ याद आएगा कि यार देखो दस का गोलगप्पा के बाद हमेशा दो पापड़ी खिलवा देता था, ठीक है। अभी ये भले यार कहाँ बोलूँ, मतलब एकदम अच्छा अच्छा मतलब रेस्टोरेंट में महंगा महंगा पाँच हज़ार का बिल में भी इसको खिला रहा होगा, फिर भी ये खुश नहीं है, क्योंकि बिहेवियर, अगर आपका बिहेवियर अच्छा है ना, ठीक है भाई, ये सबसे बड़ा अच्छा औजार है। तो कॉलम ए और कॉलम बी तैयार करो, ठीक है, कागज़ में, और एनालिसिस करो, दिमाग लगाओ, ठीक है, और उस पर काम करो भाई, तभी आएगी। हर चीज़ पॉसिबल है। लोग तो यार चांद तक जा चुके हैं, समझ रहे हो ना भाई। एक चीज़ बताओ, चांद, ये धरती और चांद के बीच में कोई रस्सी लगाए क्या? नहीं ना, वो तो किस रॉकेट छोड़ रॉकेट से जाते हैं। अब भाई रॉकेट क्या हम लोग के बाबूजी का है, क्या पता साला कौन कौन सा टेक्निकल मिस्टेक हो जाए, बीच में साला ब्लास्ट हो जाए, फिर भी कैसे मतलब एक भगवान भरोसे जाते हैं, ठीक है, मतलब। लेकिन हम लोग का तो यार बहुत आसान चीज़ है, उसी उस वो वो उससे कंपेयर करोगे तो, मतलब चांद जाने से कंपेयर करोगे तो, ठीक है। तो भाई क्यों फालतू में एनर्जी क्यों वेस्ट कर रहे हैं? सबसे पहले तो दुखी आत्मा होना बंद करो। ब्रेकअप होता है, एक्स नहीं बात मानती है, ठीक है, अभी आपका बात नहीं मानता है तो आप तड़पते हो एकदम, मतलब दिन भर लेटे रहते हो यार। और ख़ासकर लड़के, तुम लोग यार Ex partner का फ़ोटो देख देख के जो तुम लोग हिलाते हो ना यार, ठीक है, माइंड मत करना ये जो वर्ड मैं बोल रहा हूँ, लेकिन जो है, ठीक है, मतलब मास्टरबेट, तुम लोग जो इतना हिलाते हो ना भाई, ठीक है, दुखी आत्मा होके भाई हिलाना बंद कर दो, दुनिया हिला दोगे, समझ रहे हो ना भाई। बॉडी के टेस्टोस्टेरोन लेवल को कम क्यों करते हो? वो एग्रेशन को पालो, वो गुस्सा को पालो। मैं मेडिकल स्टूडेंट हूँ इसलिए बोल रहा हूँ, टेस्टोस्टेरोन फीमेल में भी होती है, लेकिन उनमें एस्ट्रोजन का लेवल ज़्यादा होता है, समझ रहे हो ना। हम लोग में टेस्टोस्टेरोन का लेवल ज़्यादा होता है, ठीक है। जिम में जाओगे बॉडी बनाओगे, और यहाँ तुम टेस्टोस्टेरोन का लेवल घरा घट घटा रहे हो और जिम में जा रहे हो मसल बढ़ा रहे हो, कहाँ से बढ़ेगा, ठीक है। तुम लोग ना यार खुद को एकदम सबसे पहले ना यहाँ जोर देना बंद करो दिल पे। ये दिल नाजुक होता है, ज़्यादा प्रेशर नहीं झेल पाता है, ज़्यादा प्रेशर दोगे ये बहने लगेगा। यहाँ थोड़ा लॉजिक लगाओ, यहाँ प्रेशर दो, ठीक है, सब वापस आ जाता है भाई। तो ये वीडियो यहीं तक रखते हैं। उम्मीद करता हूँ कि मैंने जो बताया आप लोगों को पसंद आया होगा और काम करोगे। देखो बताने का बहुत चीज़ था, ठीक है, लेकिन वीडियो यार 25-30 मिनट की हो जाती है, आप समझ रहे हो ना। कंटेंट तो बहुत ही भरा हुआ है मेरे खोपड़ी में, ठीक है, लेकिन अब क्या करोगे, ठीक है। आगे और भी पार्ट्स बनाऊंगा इसका। और फिलहाल अगर कुछ भी दिक्कत है आप लोग के लव एंड रिलेशनशिप से रिलेटेड, तो मुझे पर्सनली इंस्टा पे मैसेज कर सकते हो, इंस्टाग्राम पे डिस्क्रिप्शन में लिंक है मेरे आईडी का। मैसेज तो खैर मुझे बहुत आते हैं यार डेली इंस्टा पे, लेकिन टाइम मिलेगा मैं सबको रिप्लाई दे दूंगा। और अगर मेरे से आप डायरेक्ट जुड़ना चाहते हैं, ठीक है, तो मेरे पेड प्राइवेट नंबर, पैसे लगते हैं इसमें, ठीक है, उतना महंगा नहीं है। बहुत लोग डर जाते हैं, मतलब नहीं होता है, अप्रोच करते हैं, व्हाट्सएप पे मैसेज करते हैं, लेकिन पेमेंट पूछे बगैर ही मतलब वो कुछ बोलते नहीं है। भाई तीन तीन सौ चार सौ का बर्गर पिज़्ज़ा खा खा के लोग कैंसर करवा कैंसर करवा रहे हैं, ठीक है, घटिया सॉस खा खा के। मेरा यार सौ दो सौ का रुपए लेता हूँ मैं, अच्छे से टिप्स बताता हूँ, ठीक है, वो भी दिल के मामले में कंप्रोमाइज़ नहीं करना चाहिए। बहुत लोग होते हैं छः महीने से डिप्रेशन में होते हैं, ठीक है, क्या पता मेरे से अगर पेड प्राइवेट सर्विस में मतलब पेड प्राइवेट कॉल कर लें, बहुत लोग, बहुत मेरे क्लाइंट्स हैं वो अच्छा फील करते हैं।
ठीक है। तो क्या पता आप लोग की गाड़ी सिर्फ 100-200 के वजह से ही अटकी पड़ी है। एक बार घुमाओ यार, ठीक है, मतलब कॉल मत करना, पहले व्हाट्सअप करना, ठीक है। आ, तो चलो मिलते हैं अगले वीडियो में, ठीक है, बाय।